हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका SG Food World में। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी red sauce pasta की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी एंड डिलीशियस रेसिपी है। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है। तो चलिए शुरू करते हैं। पास्ता बनाने के लिए आपको चाहिए दो cup pasta. मैंने यहाँ पे penne pasta लिया है, आप कोई भी पास्ता ले सकते हैं जो आपको पसंद हो। अब एक पतीला लेंगे या कोई भी ऐसा गहरा बर्तन जिसमें पास्ता बॉईल हो सके। पास्ता इसमें डालेंगे और साथ ही डालेंगे पानी बॉईल करने के लिए। आधा टीस्पून नमक, एक टीस्पून refind oil. अब पास्ता बॉईल होने देंगे। पास्ता को बॉईल होने के लिए सात से दस मिनट लगेंगे। हमें पास्ता को अल दांते कुक करना है। दूसरी तरफ हम स्टीम कर लेंगे जो वेजिटेबल्स हमें पास्ता में डालनी है। मैंने यहाँ पे लिए हैं Corn एंड Broccoli. आप कोई और वेजिटेबल जो डालना चाहते हैं, आपको पसंद है, वो डाल सकते हैं। अब पास्ता बॉईल हो चुका है। पास्ता को ड्रेन कर लेंगे। ड्रेन करने के बाद हम ऊपर से ऐड करेंगे आधा टीस्पून refind oil और एक स्पून की मदद से हल्के हाथ से इसे मिक्स कर लेंगे। ऐसा इसलिए करते हैं ताकि पास्ता आपस में चिपके नहीं। वेजिटेबल्स भी रेडी हैं जो हमने स्टीम की थी। बाकी ingredients भी देख लेते हैं जो पास्ता में डलेंगे। इसमें डलेगा एक प्याज चॉप किया हुआ, चार tablespoon tomato puree. Tomato puree बनाने के लिए दो टमाटर लेंगे और उसे ब्लांच कर लेंगे और फिर मिक्सी में पीस लेंगे। डेढ़ टेबलस्पून फाइनली चॉप किया हुआ गार्लिक, एक tbsp chilli sauce और एक ही tbsp tomato sauce. जो वेजिटेबल्स हमने स्टीम की थी वो, और दो tbsp capsicum जो हमने चॉप कर लिए। यहाँ मैंने लिए green, red and yellow capsicum. आपके पास नहीं है तो आप सिर्फ ग्रीन capsicum भी ले सकते हैं। सारे ingredients रेडी हैं, चलिए बनाते हैं पास्ता। अब एक कढ़ाई लें और उसमें डालें एक tbsp refind oil. अगर आपके पास ऑलिव ऑयल है तो इसका टेस्ट और बढ़िया आएगा। साथ ही हम डाल देंगे चॉप किया हुआ गार्लिक और सौटे कर लेंगे।
गार्लिक को तब तक भूनना है जब तक इसका कच्चापन नहीं चला जाता। दो से तीन मिनट में इसमें डाल देंगे चॉप किया हुआ प्याज। प्याज को तब तक भूनना है जब तक ट्रांसलूसेंट नहीं हो जाता, मतलब हल्का सा वाइटिश नहीं हो जाता। जब प्याज भुन जाए तो इसमें डाल देंगे tomato puree. अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे सारे ingredients और अब डालेंगे डेढ़ टीस्पून नमक, एक चौथाई टीस्पून kutti mirch, एक चौथाई टीस्पून ही Degi mirch, chilli flakes, आधा टीस्पून oregano और मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे tomato sauce and chilli sauce और इसमें डालेंगे चार टीस्पून pasta sauce. सौटे कर लेंगे। दो टीस्पून के करीब पानी भी डाल लेंगे ताकि ये पेस्ट ज़्यादा गाढ़ी ना हो जाए। सॉस रेडी है। अब इसमें ऐड करेंगे स्टीम की हुई वेजिटेबल्स एंड capsicum chop किया हुआ। सारे ingredients अच्छे से मिक्स हो जाएं तो इसमें ऐड कर देंगे pasta बॉईल किया हुआ। दो से तीन मिनट के लिए इसे कुक होने देंगे। इस pasta का टेस्ट बढ़ाने के लिए आप चाहें तो इसमें चीज़ भी ऐड कर सकते हैं। pasta हमारा बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। मैं भी इस pasta को एंजॉय करती हूँ, आप भी बनाइए और सह परिवार खाइए। आप अपने सजेशंस एंड कमेंट्स ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलेंगे ऐसी ही टेस्टी और मज़ेदार Recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and don't forget to like, share and subscribe.